जय हिंद बच्चों, स्वागत है अपने इस यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में एक बार फिर से हम कक्षा 12 के विद्यार्थियों के लिए <clears throat> पॉलिटिकल साइंस यानी बच्चों जो है नागरिक शास्त्र Civics के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर आए हैं, जो परीक्षा जिससे वेरी इंपॉर्टेंस रहेगा और साथ ही बच्चों कंपटीशन एग्जाम यानी नौकरी के लिए वेरी इंपॉर्टेंस रहेगा। तो चलिए देर न करते देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, सोवियत संघ का विघटन किस वर्ष हुआ था? देखो कई वर्षों से लगातार परीक्षाओं में पूछा जा रहा है कि सोवियत संघ का विघटन जो है किस वर्ष हुआ था बच्चों। सही जवाब जो है क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में, नाइनटीन हंड्रेड नाइन्टी वन, उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का जो है विघटन हुआ था। शीत युद्ध का महत्वपूर्ण प्रतीक क्या है? देखो बच्चों, शीत युद्ध ऐसा युद्ध जिसमें युद्ध नहीं होता लेकिन युद्ध जैसी स्थिति बनी रहती है, उसे शीत युद्ध कहते हैं। कुछ बच्चे सोचते हैं शीत माने ठंडी का युद्ध, लेकिन नहीं बच्चों, ऐसा युद्ध जिसमें युद्ध नहीं होता लेकिन युद्ध जैसी स्थिति बनी रहती है उसे शीत युद्ध कहते हैं। शीत युद्ध का महत्वपूर्ण प्रतीक क्या था? शीत युद्ध का महत्वपूर्ण प्रतीक जो है बर्लिन की दीवार थी। सही जवाब ए हो जाएगा। रूस में किस वर्ष साम्यवादी क्रांति हुई थी? तीस नंबर देखेंगे क्वेश्चन, रूस में किस वर्ष साम्यवादी क्रांति हुई थी? ये बच्चों उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। सही जवाब जो है सी हो जाएगा। रूस में किस वर्ष साम्यवादी क्रांति हुई थी? उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में साम्यवादी क्रांति हुई थी। मिखाइल गोर्बाचोव ने सोवियत संघ में लागू की। मिखाइल गोर्बाचोव ने सोवियत संघ में जो है दोस्तों लागू की थी, तो यानी पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ता दोनों, यानी ए बी और दोनों, दोनों हो जाएगा, यानी ए भी हो जाएगा बी भी हो जाएगा। बर्लिन की दीवार कब बनाई गई? अगला क्वेश्चन है कि जो है बर्लिन की दीवार कब बनाई गई? तो बच्चों जो है उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। बर्लिन की दीवार कब बनाई गई? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। बर्लिन की दीवार कब गिराई गई? बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। बर्लिन की दीवार जो है कब गिराई गई? तो डी हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। बर्लिन की दीवार जो है उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में गिराई गई। विश्व राजनीति में द्विध्रुवीयता का अंत का क्या कारण है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लगातार चार वर्षों परीक्षाओं में पूछा जा रहा है। विश्व राजनीति में द्विध्रुवीयता के अंत का जो है क्या कारण है? तो बच्चों सही जवाब जो है हो जाएगा इनमें सभी हो जाएगा, यानी सोवियत संघ का विघटन भी हो जाएगा, शीत युद्ध का अंत भी हो जाएगा, गुटनिरपेक्ष आंदोलन की जो है भूमिका, यानी जो है इनमें से सभी हो जाएगा। सोवियत संघ के विघटन उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद कितने गणराज्यों का जो है उदय हुआ? सोवियत संघ के विघटन के बाद कितने गणराज्यों का जो है दोस्तों उदय हुआ? तो आठ सही बच्चों जो है डी हो जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह जो है गणराज्यों का जो है उदय हुआ। बल्कान देशों में निम्न में से कौन शामिल है? बल्कान देशों में निम्न में से कौन जो है शामिल है? तो सही जवाब बच्चों क्या उपयुक्त सभी, यानी अल्बेनिया, बुल्गारिया, बोस्निया सभी हो जाएगा दोस्तों इसमें। तुर्की, मैसेडोनिया, मॉन्टेनेग्रो, हर्जेगोविना, यूनान, क्रोएशिया उपयुक्त सभी हो जाएगा। तजाकिस्तान में चला गृह युद्ध किस वर्ष समाप्त हुआ? चलिए अगला क्वेश्चन में कोई और हम लोग चलेंगे कि तजाकिस्तान में चला गृह युद्ध किस वर्ष समाप्त हुआ? दो हज़ार एक ईस्वी में बच्चों ये समाप्त हुआ। सोवियत अर्थव्यवस्था की प्रकृति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है?
सोवियत अर्थव्यवस्था की प्रकृति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है गलत है? तो सही जवाब सी हो जाएगा, जनता को आर्थिक आज़ादी थी, जनता को जो है आर्थिक आज़ादी थी। निम्नलिखित को कलमा काल क्रमानुसार जो है सजाएं, निम्नलिखित को काल क्रमानुसार आपको जो है सजाना है। तो उत्तर यहाँ बच्चों ए हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में कौन सा सोवियत संघ के विघटन का परिणाम नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा सोवियत संघ के विघटन का जो है परिणाम नहीं है? सही जवाब डी हो जाएगा, मध्य पूर्व में संकट, ये जो है सोवियत संघ के विघटन का परिणाम नहीं है। और सब है बच्चों। उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में सोवियत संघ के विघटन क्यों क्यों हुआ था? उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में सोवियत संघ का विघटन जो है क्यों हुआ था, ये भी इंपॉर्टेंस है। तो चौदह का सही जवाब बच्चों जो है क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा, सोवियत संघ की राजनीति तथा आर्थिक संस्थाएं लोगों की आकांक्षाओं को जो है पूरा नहीं कर सकी। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, उन्नीस सौ इक्यानवे की मुख्य घटना है। उन्नीस सौ इक्यानवे की जो है मुख्य घटना क्या है? सोवियत संघ का विघटन, अभी हमने चर्चा किया था। उन्नीस सौ इक्यानवे की क्या घटना हुई थी? सोवियत संघ का जो है विघटन हुआ था। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलेंगे। सात थेरेपी के चलते रूस ने कितने प्रतिशत लोगों को जो है निजी हाथों में बेच दिया था? साग थेरेपी के चलते, साग थेरेपी माने होता है बच्चों आघात पहुंचा का जो है रोगी का इलाज करना, इसका यह अर्थ होता है साग थेरेपी का। यानी साग थेरेपी के चलते रूस ने कितने प्रतिशत उद्योगों को जो है निजी हाथों में जो है बेच दिया था? तो सोलह का बच्चों सही जवाब डी हो जाएगा, नब्बे परसेंट, नब्बे परसेंट। निम्न में से कौन केंद्रीय एशियाई देश है? निम्न में से जो है कौन केंद्रीय एशियाई देश है? उपयुक्त सभी हो जाएगा, यानी बच्चों Uzbekistan, Kazakhstan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, उपयुक्त सभी हो जाएगा। निम्न में से कौन साग थेरेपी का परिणाम है? निम्नलिखित में से कौन साग थेरेपी का परिणाम है आपको बताना है। तो अठारह सही जवाब डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी। सामाजिक सुरक्षा का बिखर जाना, आर्थिक विषमता एवं आर्थिक संकट, मुद्रास्फीति का बढ़ना, उपयुक्त सभी हो जाएगा। सोवियत संघ में गणराज्यों की संख्या निम्न में से कितनी थी? सोवियत संघ में गणराज्यों की संख्या निम्न में से जो है कितनी थी? तो उन्नीस सही जवाब बच्चों जो है सी हो जाएगा, पंद्रह। लेनिन की मृत्यु निम्न में से किस वर्ष हुई? लेनिन की मृत्यु जो है निम्न में से किस वर्ष हुई थी? तो बीस का सही जवाब सी हो जाएगा, उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में। उन्नीस लेनिन की मृत्यु बच्चों कब हुई थी? उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग चलेंगे। सोवियत संघ यानी रूस के विघटन के समय वहाँ का जो है राष्ट्रपति कौन था? सोवियत संघ यानी रूस के जब बच्चों विघटन हुआ था तो उस समय वहाँ का जो है राष्ट्रपति कौन था? तो सही जवाब बच्चों जो डी हो जाएगा, मिखाइल गोर्बाचेव। मिखाइल गोर्बाचेव था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सब पूछे गए हैं परीक्षाओं में और बच्चों नौकरी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंस रहेगा। शीत युद्ध का अंत जो है कब हुआ था? शीत युद्ध का जो है अंत कब हुआ था? तो दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में शीत युद्ध का जो है अंत हुआ था।
अगला क्वेश्चन है कि मास्ट्रिच संधि पर जो है हस्ताक्षर कब हुए थे? मास्ट्रिच संधि पर जो है हस्ताक्षर कब हुए थे? तो सात फरवरी उन्नीस सौ बानवे ईस्वी को, सात फरवरी उन्नीस सौ बानवे ईस्वी को मास्ट्रिच संधि पर जो है हस्ताक्षर हुए थे। सार्क का अठारहवां शिखर सम्मेलन किस देश में हुआ? सार्क का जो है अठारहवां शिखर सम्मेलन किस देश में हुआ? तो बच्चों नेपाल में हुआ। नेपाल की राजधानी क्या है? काठमांडू है। भारत की राजधानी क्या है बच्चों? नई दिल्ली। पाकिस्तान की राजधानी क्या है? इस्लामाबाद। श्रीलंका की राजधानी क्या है? कोलंबो। तो सार्क का अठारहवां शिखर सम्मेलन किस देश में हुआ था? नेपाल में हुआ था। पच्चीसवां आसियान सम्मेलन, देखो बच्चों आसियान क्या है? आसियान एक क्षेत्रीय संगठन है। जो क्षेत्रीय संगठन होते हैं उसमें कम देश होते हैं, जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन होते हैं उसमें ज़्यादा दे, देश होते हैं। तो पच्चीसवां आसियान सम्मेलन जो है कब हुआ था? तो ये बच्चों जो है 2014 में हुआ था। यूरोप में यूरो मुद्रा का प्रचलन कब शुरू हुआ? तो यूरोप में यूरो मुद्रा का प्रचलन जो है 2002 में जो है शुरू हुआ था। आसियान किन देशों का संगठन है? आसियान जो है किन देशों का संगठन है? तो दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संगठन है। आसियान जो है बहुत परीक्षाओं में पूछा जाता है। आसियान किन देशों का संगठन है? तो दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संगठन है। चीन ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया था? चीन ने जो है भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया था? तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी की, उन्नीस सौ बासठ की जंग में चीन ने जो है भारत पर आक्रमण किया था। बच्चों चीन ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया था? उन्नीस सौ बासठ में। और उन्नीस सौ पैंसठ में कौन आक्रमण किया था? पाकिस्तान आक्रमण किया था। उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान जो है भारत पर आक्रमण किया था। उन्नीस सौ पचास में चीन द्वारा जो है किस क्षेत्र को अपने में मिला लिया गया? उन्नीस सौ पचास में चीन द्वारा जो है किस क्षेत्र को अपने में मिला लिया गया था? तो तिब्बत को, तिब्बत को जो है अपने क्षेत्र में मिला लिया गया था। सोनी, होंडा तथा सुजुकी जैसे प्रसिद्ध ब्रांड का संबंध किस देश से है? सोनी, होंडा तथा सुजुकी जैसे प्रसिद्ध ब्रांड का संबंध किस देश से है? तो बच्चों जो है जापान देश से संबंधित है। सही जवाब जो है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर कोरिया एवं दक्षिण कोरिया के मध्य विभाजक विभाजक रेखा कौन है? देखो ये नौकरी में बहुत परीक्षाओं में पूछा जाता है बच्चों। उत्तर कोरिया एवं दक्षिण कोरिया के मध्य विभाजक रेखा जो है कौन है? तो ये जो है अड़तालीस अड़तालीस डिग्री समांतर रेखा यही है दोस्तों, बी वाला है। निम्न में से किसने सर्वप्रथम खुले द्वार की नीति अपनाई? निम्न में से किसने सर्वप्रथम खुले द्वार की नीति जो है अपनाई थी? तो खुले द्वार की नीति सबसे पहले किसने अपनाई थी? जो है चीन ने। चीन ने सबसे पहले जो है खुले द्वार की नीति अपनाई थी। चीन की राजधानी बच्चों क्या है? बीजिंग है। यूरोपीय संघ के कौन से दो सदस्य संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य हैं? यूरोपीय संघ के कौन से दो सदस्य संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य हैं? तो बच्चों यहाँ सही जवाब क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ब्रिटेन और फ्रांस। टोटल जो है अस्थायी देश कितने हैं? पाँच। अस्थायी कितने हैं? दस। टोटल कितने हैं? पंद्रह।
यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी? यूरोपीय संघ की स्थापना जो है कब हुई थी? तो सही जवाब बच्चों जो है हो जाएगा उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में यूरोपीय संघ की स्थापना हुई थी। देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगातार परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं। आसियान यानी दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में हुई। इस संगठन का एक सदस्य है। देखो परीक्षाओं में पूछा जाता है कब हुई थी, तो उन्नीस सौ सड़सठ में। तो इस संगठन का एक सदस्य है, कौन है? तो सही जवाब हो जाएगा थाईलैंड। थाईलैंड जहाँ जो सफ़ेद हाथी पाई जाती है। परीक्षाओं में पूछा जाता है सफ़ेद हाथी कहाँ पाई जाती है? थाईलैंड। जिसकी राजधानी बच्चों क्या है? बैंकॉक, बैंकॉक, बैंकॉक इसकी जो है राजधानी है। निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान का सदस्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान का जो है सदस्य नहीं है? तो सही जवाब डी हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका। निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान का सदस्य देश है? निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान का सदस्य देश है? तो बच्चों सही जवाब जो है क्या हो जाएगा? पंद्रह का डी हो जाएगा इंडोनेशिया, जिसकी राजधानी क्या है? जाकार्ता है इसकी राजधानी। चीन की क्रांति किस वर्ष हुई थी? चीन की जो है क्रांति जो है किस वर्ष हुई थी? तो बच्चों उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में, नाइनटीन हंड्रेड फोर्टी नाइन, यानी जो है चीन की जो क्रांति हुई थी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में हुई थी। क्रांति मीन्स होता है बच्चों एकाएक परिवर्तन, एकाएक बदलाव। आसियान की स्थापना कब हुई थी? अभी हमने चर्चाएं किया था। तो आसियान की स्थापना बच्चों कब हुई थी? उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। देखो लगातार कई वर्षों परीक्षाओं में पूछा जा रहा है, most important, most important question है। आसियान की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। यूरोपीय संघ के कितने देशों के पास परमाणु हथियार है? यूरोपीय संघ के कितने देशों के पास जो है परमाणु हथियार है? तो दो देशों के पास परमाणु हथियार है। मुक्त द्वार नीति का संबंध किस देश से था? मुक्त द्वार नीति का संबंध किस देश से था? तो बच्चों संयुक्त राज्य अमेरिका से। यूरोपीय एटमी ऊर्जा समुदाय का गठन जो है कब किया गया था? तो सही जवाब बच्चों जो है बीस सही जवाब क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। यूरोपीय आर्थिक समुदाय यानी यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी का गठन जो है किया गया था, कब किया गया था? बी में उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में किया गया था। मास्ट्रिच संधि का संबंध किससे है? मास्ट्रिच संधि का जो है संबंध है किससे है? तो सही जवाब बच्चों ये हो जाएगा यूरोपीय यूनियन, यूरोपीय यूनियन से संबंधित है। तो बच्चों ये थे महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए Civics से यानी नागरिक शास्त्र के। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.